शराब की बोतलें मिलने के मामले में सियासत गर्मा गई है। दिल्ली पुलिस ने दिल्ली पुलिस ने वसंत कुंज इलाके में छापेमारी के दौरान गुरुग्राम की ओर से आ रही एक गाड़ी से शराब की 12 बोतलें बरामद की और इस मामले में दो लोगों को गिरफ्तार करने का दावा किया है। बताया गया कि गिरफ्तार किए गए दो लोगों में एक Youth Congress का पदाधिकारी है, जिसके बाद बीजेपी ने कांग्रेस को निशाने पर ले लिया। वहीं इस मामले पर कांग्रेस की सफाई भी सामने आई है। तो गिरफ्तारी पर कांग्रेस की सफाई सामने आई है। ये पूरा जो मामला है ये एक तरह से सियासी रंग लेता हुआ Youth Congress का नेता गिरफ्तार हुआ है। दिल्ली के वसंत कुंज से गिरफ्तारी हुई है और पास से मिली है शराब की 12 बोतलें।
इस वक्त मैं मौजूद हूँ वसंत कुंज साउथ थाने पर और मैं आपको सीधी तस्वीरें यहाँ पर दिखाना चाहूँगा। थाने के अंदर देखिए आप, एक गाड़ी खड़ी है, ये स्कॉर्पियो गाड़ी है, इसके सामने का हिस्सा केवल दिख रहा है। इसी स्कॉर्पियो गाड़ी से पुलिस का दावा है कि 12 शराब की बोतलें बरामद की गई थी और इस स्कॉर्पियो गाड़ी में दो लोग मौजूद थे, जो कि बताया जा रहा है कि Youth Congress का एक राष्ट्रीय पदाधिकारी था, जबकि दूसरा जो था Youth Congress के राष्ट्रीय पदाधिकारी का पर्सनल स्टाफ था। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले में इन्वेस्टिगेट कर रही है। बताया ये भी जा रहा है कि ये दोनों शख्स जो बारह शराब की बोतलें लेकर आ रहे थे, गुरुग्राम से लेकर दिल्ली आ रहे थे, एन एच एट के जरिए वो आ रहे थे और रजकौरी पिकेट के पास जब चेकिंग की गई तो उनकी गाड़ियों से जब बारह शराब की बोतल बरामद हुई तब उन्हें तुरंत गिरफ्तार किया गया। हालांकि मामला जो था एक्साइज एक्ट के तहत दर्ज हुआ था, तो लिहाजा इनको बेलेबल था और उन्हें जमानत दे दी गई थी, लेकिन फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले में जाँच कर रही है।
वो तो मुझे जमीन पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा कि ये कोई अनाज वितरण कर रहे हैं, कोई फूड पैकेट्स बांट रहे हैं, मगर वो खैर वो उनकी क्षमता और संवेदना से जुड़ा विषय है। मगर कानून की सरासर धज्जियां उड़ाते हुए इस तरीके के क्रियाकलापों में और जुट जाना और ये शराब की अवैध तस्करी करना, मैं मानता हूं कि ये तो बहुत ही निंदाजनक है। जितनी कड़ी निर्भर्त्सना करे कम है। मुझे।
कौन क्या करता है, कौन क्या करता है, ये कोई इंडिविजुअल कोई अपराध करता है उसके खिलाफ कार्रवाई करें। Youth Congress, कांग्रेस पार्टी अगर क्षेत्र में कोरोना वायरस से जूझ रही है, जो गरीब लोग हैं, जो माइग्रेंट लेबर हैं, उनको भोजन की व्यवस्था, उनके देखभाल करने का काम कांग्रेस पार्टी, Youth Congress करिए, ये चेहरा उनको नहीं दिखाई देता। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी कोई आ, केवल बयान देने तक सीमित रहती है, केवल मार्केटिंग तक सीमित रहती है, काम के नाम पे जीरो है।
लॉकडाउन पार्ट टू के बीच राजस्थान सरकार ने जयपुर में फंसे राज्य के दूसरे जिलों को बड़ी राहत दी है। सीएम अशोक गहलोत के आदेश के बाद जयपुर में फंसे 140 मजदूरों को घर पहुंचाना शुरू कर दिया गया है। मजदूरों को 11 राजस्थान रोडवेज की बसों से भेजा गया है। हालांकि दूसरे राज्यों के मजदूरों के भेजने पर फैसला नहीं हुआ है। तो जयपुर में फंसे मजदूरों को राहत दी गई है।
राजस्थान में विभिन्न इलाकों के जयपुर के अंदर फंसे मजदूरों को ले जाने का सिलसिला शुरू हो गया और अब देख सकते हैं कि रोडवेज ने इस वक्त बसें लगा दी है। कहाँ से आए हो आप, कहाँ जाओगे?
झालावाड़ जिला जाएँगे सर।
बस लग गई आपकी?
बस लग गई।
कितने दिन से हो यहाँ पर?
बाईस दिन से है।
कहाँ से आए, कहाँ से थे?
चौदह नंबर गुड्डा से।
हाँ?
गुड्डा से आए थे चौदह नंबर पे रोका था।
अच्छा चौदह, ठीक है।
हाँ।
अब घर जा रहे हैं। कितने हो? परिवार के सारे लोग हैं? कितने लोग हैं आप?
हम चार पाँच छः जना हैगा।
ठीक है, यहाँ पर ठीक थे? तो कितने लोगों को ले जा रहे हैं आपकी बस में?
ठीक है सर।
हम सर करीब अठारह लोग हैं अपनी गाड़ी में।
कहाँ जाएंगे आप?
हम कोटा से बारह जाएंगे।
बारह से बारह का अठारह, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट की अलग अलग बसें हैं।
हाँ जी।
बिहार के बांका में जनधन खातों से पैसे निकालने के लिए दर्जनों महिलाएं एक बैंक के सामने इकट्ठी हो गई। अचानक पहुंची इन महिलाओं ने बैंक के सामने ही लाइन लगा दी। इस दौरान ना तो किसी को लॉकडाउन की चिंता थी और ना ही कोई सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहा था। वैसे महिलाओं की इस भीड़ को काबू करने के लिए वहां पर कुछ पुलिस वाले तैनात किए गए थे, लेकिन ये महिलाएं कुछ भी मानने को तैयार नहीं लग रही थी। कहने को तो कोरोना से बचाव के लिए बांका में भी लॉकडाउन का कड़ाई से पालन कराया जा रहा है, लेकिन जनधन खाते से पैसे निकालने के डालने से चूकी नहीं।